नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Mhashivratri बात करेंगे। Mhashivratri पर <clears throat> हमारे अविवाहित बच्चे बच्चियां, यानी कि बेटे बेटियां, लड़कियां या लड़के जो विवाह की परेशानी को झेल रहे हैं, जिनका विवाह नहीं तय हो पा रहा है, बहुत सुनहरा अवसर आ रहा है Mhashivratri का। जरूर करें इस दिन उपाय, जितने भी हो उसके उतने उपाय जो सुविधाजनक हो उतने ज़रूर आपको करना चाहिए। एक मार्च को Mhashivratri है। समय सारणी साथ साथ दे रही हूँ हर video में, आप ज़रूर देखें, उस शुभ समय में ही उपाय करें जो भी बता रही हूँ। सभी लोग उस दिन व्रत रखेंगे, उस दिन भोलेनाथ माँ पार्वती की विशेष तौर से पूजा करेंगे। कथन है, अलग-अलग कहावतें हैं कि इस दिन भोलेनाथ ने सृष्टि का निर्माण किया था, या ये भी कथन है कि भोलेनाथ और माँ पार्वती का विवाह हुआ था। जो भी हो, लेकिन भोलेनाथ का, शिव भगवान का बहुत प्रिय दिन है ये, और इस दिन आपको अवश्य कोई ना कोई पूजन करना चाहिए, कोई ना कोई उपाय करना चाहिए इस दिन। <clears throat> आप क्या करें, एक तो आपको जलाधारी का आज उपाय बताने जा रही हूँ, हालांकि बीच-बीच में कुछ और भी छोटे-छोटे आसान आसान उपाय बताऊंगी जो हमारे बच्चों की विवाह शादी के लिए बहुत आसान हैं, उनकी तरक्की के लिए, नौकरी के लिए। लेकिन आज का जो उपाय बता रही हूँ वो जलाधारी का उपाय बताने जा रही हूँ आपको। देखिए, शुरू में बता रही हूँ कि आप पूजा करने जाएं, मंदिर में जाएं या घर में पूजा करें। हो सके तो मंदिर में जाए आएँ, और अगर मंदिर में भीड़ हो तो आप अपने घर में भी पूजा कर सकते हैं। हाँ, आपके पास शिवलिंग होना चाहिए जिस पर आप पूजा कर सकते हैं। और बहुत ज़्यादा जिन बच्चों के विवाह में कष्ट आ रहे हैं, दुख परेशानी आ रही हैं, वो अगर रुद्राभिषेक करवा सकें पंडित जी से कह के विधि विधान से, तो फिर तो वो देखेंगे कि आगे कोई गिनती के दिन ही निकलेंगे कि उनकी विवाह शादियां पक्की हो जाएंगी। इतने चमत्कारी हैं भोलेनाथ का रुद्राभिषेक, इतना चमत्कारी है। तो बात करूंगी कि आप एक तो भोलेनाथ को सारी पूजा करें, सारी सामग्री लेके जाएं, जो भी आप चढ़ाएंगे। उसके बाद से सबसे पहले आप जल चढ़ाना शुरू करते हैं। जल चढ़ाने का एक थोड़ा सा तरीका है कि एक तो आप किसी भी और धातु के बर्तन से जल ना चढ़ाएं, तांबे का हो, चांदी का हो, कांसे का हो, इन तीन के अलावा स्टील वगैरह के बर्तन से जल ना चढ़ाएं। भोलेनाथ को स्वीकार नहीं होता है, ऐसा मान्यता है शिव पुराण में। नंबर दो, जल एकदम से यूं एकदम से लोटा भरा जल का और उड़ेल दिया, ऐसा ना करें। बहुत पतली सी धार जल की भोलेनाथ पर धीरे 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 छोड़ें।
नंबर दो। नंबर तीन ये कि कभी भी अधूरा लोटा भरा हुआ जल का भोलेनाथ पर कभी भी अर्पित ना करें। हमेशा चाहे लोटा छोटा हो चाहे बड़ा हो, लेकिन हो पूरा भरा हुआ। कई बार आपको लगता है कि लोटा बहुत बड़ा है, सो जितना का जल उसमें थोड़ा सा हमें जितना चढ़ाना है उतना ले लेते हैं, एक बार नहीं। अधूरी चीज़ कोई भी भोलेनाथ को नहीं चढ़ती है। तो मैं लोटा भरा हुआ होना चाहिए और पतली धार के साथ एक लगातार बीच में टूटे नहीं, उस धार से चढ़ाएँ। आगे बात करूँगी कि जल जो है वो आप धीरे धीरे तो चढ़ाएँ ही, उसके साथ प्लेन वाटर चढ़ाएँ, उसमें कुछ ना मिलाएँ। हाँ, कई बार कच्चा दूध ज़रूर थोड़ा मिलाया जाता है उसमें, लेकिन Mha shivratri को कोशिश करिएगा कि जल, दूध, दही और जो भी लिक्विड चीज़ें आप चढ़ाएंगे, शहद वगैरह, वो सारी चीज़ें आप अलग से चढ़ाएं, थोड़ी थोड़ी, बिल्कुल थोड़ी थोड़ी, है ना, निमित्त मात्र उनको चढ़ाएं और वो उसके ऊपर से जल अर्पित करें, उनको जल से स्नान करवा दें ऊपर से भोलेनाथ को पतली धार के साथ, ये आप करें। <clears throat> अच्छा, जलाधारी हमेशा उत्तर की तरफ होता है। जलाधारी का मुंह, जो जलाधारी का मुंह है वो हमेशा उत्तर की तरफ होता है और आपकी, आप उस तरफ बैठें कि आपकी पीठ दक्षिण की तरफ रहे। ऐसे बैठकर आप पूजा करें, घर में करें तो, और अगर आप उसकी तरफ मंदिर में जाएं तो वहाँ पर इस तरह से बैठें और पूजा करें आप। आगे बात करूँगी कि जलाधारी को कभी भी लांघना नहीं है आपको, जलाधारी को कभी भी लांघना नहीं है, कभी भी जलाधारी को ना लांघें। अविवाहित बेटियां को तो लांघना ही नहीं है, कभी भी विवाहित भी ना लांघें, क्योंकि जलाधारी को लांघने से उसका वही जो भाग्य होता है वो रुक जाता है। जो बेटे बेटियों के जोग संजोग होते हैं, जो आगे भोलेनाथ उनको जोग संजोग खोलने वाले होते हैं, वो वहीं बंध जाते हैं और उनको अच्छे जो जोड़ा उनका बनता है वो नहीं बन पाता। ये एक आजमाई हुई बात है, आप इस बात को झूठ मत मानिएगा। मैंने प्रत्यक्ष में देखा हुआ है इस चीज़ को कि भूल से अगर किसी ने इस लांघ लिया इसको तो उसके साथ ज़िंदगी में बहुत सारी, ख़ास तौर से दाम्पत्य जीवन को लेकर बहुत सारी परेशानियां जीवन में आई हैं। इसलिए भूल कर भी कभी जलाधारी को ना लांघें, जहाँ से जल पानी नीचे गिर के आगे निकलता है, ऐसा ना करें आप। उसके बाद से आपको कहूँगी कि जलाधारी में जब आप जल अर्पित कर रहे हैं, शिवलिंग पर जल अर्पित कर रहे हैं, जलाधारी से जब जल बाहर आ रहा है तो उस जल को थोड़ा सा आगे से होकर जलाधारी से ले लीजिए। जो आप जल अर्पित कर रहे हैं, अभिषेक कर रहे हैं जल का, तो आगे से होकर थोड़ा सा जलाधारी से जल अपने लोटे में ले लीजिए। कुछ लोग तो जो लोटा जल का होता है, जो अभिषेक कर रहे होते हैं, जब जल का अभिषेक कर रहे होते हैं, तो उसी में ही बचा लेते हैं थोड़ा सा जल। लेकिन मैं अविवाहित बच्चों को कहूँगी, वो सामान्य तौर से बचा के ले जाते हैं, शुभ होता है जल बचाया हुआ लोटे में, लेकिन अविवाहित बच्चे जलाधारी से ही जल लें जो भगवान के ऊपर चढ़ के आगे जा रहा है, वहाँ से ले लें। अब आपको उस जल को क्या करना है, घर लेके आना है आपको उस जल को। हालांकि जो लोटे में बचा हुआ जल होता है वो भी घर लेके आते हैं, आपको भी घर लेके आना है। घर ला के आपको सबसे पहले तो आपको उस जल का पूरे घर में छिड़काव करना है। नंबर दो, आपको उस जल को थोड़ा सा संभाल के रखना है किसी चीज़ में ऐसी में कि जिससे आप अपनी आंखों पर, अपने माथे पर उस जल को डेली लगाएं। आप दोबारा से सुन लें कि जो जल आप लेके आते हैं उस जल को आप डेली अपने आंखों पर, अपने माथे पर डेली लगाएं। उस जल को लगभग कम से कम एक सप्ताह, दस दिन, ग्यारह दिन तो आप उस जल को यूज़ करें ही करें। आप देखेंगे चमत्कारी रूप से आपके माथे पर का जो भाग्य की लकीरें हैं वो एकदम से बदल जाएंगी। आपके जो दिमाग में आपके जो जितनी भी परेशानियां चल रही हैं वो सारी समाप्त होंगी, सारे घर की नेगेटिविटी समाप्त होगी, सारी आपके मन की परेशानियां समाप्त होंगी। शीघ्र आप ये करके देखिएगा, आजमाई हुई चीज़ है। इकतालीस दिन के अंदर आप जिस भी मनोकामना पूर्ति के लिए इस उपाय को करेंगे, जलाधारी के जल को, आपकी वो मनोकामना पूर्ण होगी। मैंने विशेष तौर से बच्चों के विवाह के लिए बताया है, तो जो अविवाहित बच्चे हैं उनको इस जलाधारी के जल का अवश्य प्रयोग करना चाहिए, उपाय करना चाहिए। ये था हमारा video. आपको video Achcha lga ho तो प्लीज़ video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको इस तरह के video लगातार मिलते रहें। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव, श्री पार्वती नमः अवश्य।